है यह आज मैंने आपके लिए डिप्रेंज बिट्वीन लाई हो साइकोसिस और नियूरोसिस का तो सबसे पहले उसका पॉइंट दिखेंगे साइकोसिस के इत इस वेरी सीरियस मेंटल इलनेस धाट अफेक्ट यूर होल परसनलिटी यह सीरियस मेंटल इलनेस है जो पूरी परस वेन्टलनेस है जो फियर न वरी को क्रिेट करती है उसका सेकेंड पॉइंट जो साइकोसिस नaramग्यज़ में देम साइट अ कहीन गर्शेंट जो साइकोसिस में पेशन को हसपिटिल अधेयर रहेता है उनको एड्मिट करना पड़ता है and neurosis में hospitalization is not required मतलब उनको hospitalization के जरुरत नहीं रहती है psychosis में patient को ECT means electroconvulsive therapy is required वो दी जाती है and neurosis में ECT जो है वो not required रहते है उनको जरुरत नहीं रहती है ECT देने की psychosis में जो इसमें major disturbance देखने को मिलते है जैसे है disturbance, disturbed in thinking, emotion and perception neurosis में है इसमें कुछ हद तक मतलब markedly disturbance देखने को मिलते है जैसे disturbance in thinking, emotion and perception वो रहेंगे बट कम इसमें रहेंगे as compared to psychosis उसके बाद है psychosis में इसमें delusion and hallucination present रहता है जो patient है उसमें delusion and hallucination present रहेगा और neurosis में delusion and hallucination absent रहता है psychosis में patient को antipsychotic drug दी जाते है जो mainly उनके behavior, thought and emotion पर act करता है इसमें antipsychotic drug prescribed करते है जो उनके behavior रहता है, thought रहता है और emotion उसको वो act करता है और उसको control किया जाता है और neurosis में behavior therapy, counseling and supportive therapy दी जाती है इन therapy से जो उनके symptom है उसको control किया जाता है उसमें psychosis में जो है, इसमें patient की personality पर affect होता है जो भी patient की personality है, उन पर वो affect होँगा और neurosis में उनकी personality पर affect नहीं होता है फिर psychosis में इसमें patient के thought, speech and communication changes होती है उनके जो thought रहते है, speech रहते हैं बात करनी के जो बात करते हैं वो सब उसमें changes आते हैं, affect होता है उन पर नियूरोसिस में इसमें पेशन्ट के थौर्ट, स्पीज और कम्मुनिकेशन पर कम्मुनिकेशन चेंज नहीं होते हैं उन पर कोई अफेक्ट नहीं पड़ता है फिर साइकोसिस में इसमें पेशन्ट अपने प्रॉब्लम एंड डिसॉर्डर के बारे में अवेर नहीं रहता है उनको पता नहीं रहता है कि उनको कुन सी problem है, कुन सा disorder है, क्या हो रहा है उनको, वो कुछ पता नहीं रहता है, aware नहीं रहता है और नियूरोसिस में इसमें patient अपने personal problem and disorder के बारे में aware रहता है उनको पता रहते है कि उनको क्या problem हो रही उनको कुझसे disease है वो सब के बारे में यह aware रहते है psychosis में इसमें organic reason present रहता है and neurosis में इसमें organic reason जो है वो absent रहता है फिर psychosis इसको treat करना difficult है difficulty रहता है क्योंकि इनमें drug यह वो ect therapy दी जाती है और neurosis इसमें इसको treat करना easy है फिर साइकोसिस में इसमें और्गनिक और फंक्शनल डिसर्डर आते हैं और्गनिक में डिलिरियम, डिमेंशिया और फंक्शनल में सिजोफ्रेनिया, मूड डिसर्डर और मूड डिसर्डर के अंदर मैनिया और डिप्रेशन ये कंडिशन आती है इसमें POHA means phobia, OCD, hysteria, anxiety यह disorder आते है तो आज का अमारा difference between जो है यह हो गया यह आपे खतम तो आपको यह वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करे and thank you for suggestion and thank you watching for my video